सभी दोस्तों को जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि बीएसएफ जेई के कन्वेंशनल अर्थात मेंस यानी सेकेंड पेपर में आने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि एक मॉडल पेपर के आधारित है। इन्हीं 50 क्वेश्चन की मैं भी खूब प्रैक्टिस किया था और मुझे इसमें से कुछ प्रश्न देखने को मिले थे और जो मिले वो काफी आसान थे। अगर आप इन 50 प्रश्नों को अच्छे से अपना प्रैक्टिस करते हैं तो डेफिनेटली दोस्तों आप मेंस में बहुत अच्छा कर पाएंगे। तो दोस्तों देखिए, इस पेपर को यानी अर्थात इस क्वेश्चन को टाइप करने में मुझे थोड़ा सा टाइम लग गया, चूंकि मुझे अपना पर्सनल काम भी रहता है थोड़ा सा ऑफिस वाला, तो उस पर भी मुझे थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो दोस्तों फाइनली मैं आप लोग के लिए वीडियो लेकर के आया हूँ जिसमें कि मैं आप लोग को इसमें पांच क्वेश्चन बताऊंगा और पांच क्वेश्चन का आप लोग खूब मेहनत करेंगे और खूब प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है सबसे पहले बीएसएफ जेई इलेक्ट्रिकल 2024 2024 के लिए ये है Paper-2 अर्थात मेंस। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट पचास क्वेश्चन की सीरीज में बताऊंगा आप लोग को पचास क्वेश्चन का, हर वीडियो में पांच पांच क्वेश्चन करके। सबसे पहले things to keep in mind, ध्यान में रखने योग्य बातें। क्या ध्यान रखना चाहिए हमें जब भी कन्वेंशनल पेपर या सेकंड पेपर कोई भी लिखित परीक्षा या कोई भी लिखित वाला पेपर देना है तो उसमें आपको क्या क्या ध्यान रखना चाहिए, जो कि मैं ध्यान दिया था और वो भी आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें और उसी सवाल से शुरुआत करें जिसमें आत्मविश्वास अच्छा हो। आपको उसी क्वेश्चन से देखिए सबसे पहले आप बारह प्रश्न आएंगे और उसमें से आपको दस करने हैं, तो कोई जल्दबाजी नहीं करिए, ध्यानपूर्वक धैर्य से दो तीन मिनट पांच मिनट का समय ले लीजिए। आप बारहों क्वेश्चन को बहुत आराम से पढ़िए और देखिए कि आप इसमें से कौन सा क्वेश्चन बहुत अच्छे ढंग से कर पाएंगे। बहुत अच्छे ढंग से मतलब कि आपको प्रॉपर उस क्वेश्चन का आंसर पता है कि आप इसके बारे में अगर लिखना हो दो पेज में तो आप आराम से लिख लेंगे। तो आप उन्हीं प्रश्न से शुरू करिए, उन्हीं प्रश्न से आपको स्टार्ट करना है। ठीक है, तो सबसे पहले यही बात कही गई है कि क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें और उसी सवाल से शुरुआत करें जिसमें आत्मविश्वास अच्छा हो। उसके बाद बात करते हैं कि आपका हैंड राइटिंग अच्छा हो। ठीक है, हैंड राइटिंग क्या हो दोस्तों, हैंड राइटिंग अच्छा हो। आप अपनी हैंड राइटिंग को थोड़ा सा समय है थोड़ा सा और साफ लिखने की कोशिश करें और हेडिंग, हेडिंग भी काफी साफ सुथरा होनी चाहिए। ठीक है, हेडिंग भी साफ सुथरा होनी चाहिए क्योंकि आपको इन्हीं सब चीज के नंबर मिलते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को अंडरलाइन करें। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को क्या करें दोस्तों, अंडरलाइन करें। जितने भी महत्वपूर्ण पॉइंट आप दे रहे हैं तो या तो उसके आगे स्टार बना दें या तो अंडरलाइन करें। मैं तो स्टार बनाता था और अंडरलाइन भी करता था। ठीक है, इस तरीके से क्या है, एग्जाम, एग्जामिनर जो भी सर लोग इस आपके पेपर को चेक करेंगे, कॉपी को चेक करेंगे, तो आप जहाँ स्टार बनाते हैं या जहाँ आप अंडरलाइन करते हैं महत्वपूर्ण पॉइंट को, सबसे पहले उनका निगाह वहीं पे जाता है और वो उस पॉइंट को देख करके इम्प्रेस हो जाते हैं कि यार लड़के को इसका मतलब अच्छे से जवाब इस क्वेश्चन का पता है। और वो हो सकता है कि वो उसी आपके हाईलाइट किए हुए पॉइंट को पढ़ें और आपको नंबर दे दें, हो सकता है कि और बाकी वो पॉइंट पढ़ें ही ना, ऐसा संभव। तो ये बात आप लोग को समझ में आ गया। आगे देखिए, डायग्राम अच्छा बनाएँ और अच्छे से एक्सप्लेन करें। आप जब भी किसी भी प्रश्न को करने चलते हैं तो आप उस प्रश्न के रिगार्डिंग डायग्राम जरूर बनाएँ और डायग्राम बनाने के बाद आप उस डायग्राम के बारे में ही पहले एक्सप्लेन करने की कोशिश करें और उस डायग्राम से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट फार्मूलाज हैं आप उनको लिखिए और बॉक्स में उनको घेर दीजिए और स्टार भी बनाइए। ठीक है, इन्हीं सब चीज़ के नंबर मिलते हैं। यदि आप किसी भी क्वेश्चन के फार्मूला लिखते हैं ना तो आपको एक्सप्लेन करने में भी काफ़ी आसानी होती है कि हम फार्मूला के ही सहायता से तीन चार लाइन तो कम से कम भर ही देते हैं। ठीक है, मेरी बात समझ पा रहे हैं आप लोग? देखिए, मैं ये पॉइंट आपको, आपका टाइम बर्बाद कर रहा हूँ ये पॉइंट बताने में, क्योंकि आप कितना भी आप अच्छे से क्यों ना उस जवाब जानते हो, लेकिन आप इन बातों को ध्यान से नहीं आ, आप फॉलो करेंगे तो भाई देखिए मुश्किल है फिर कि आप अच्छे नंबर ला पाए, चाहे आपको कितना भी नॉलेज हो। ठीक है, इसके बाद ये पेपर थियरी लिखें, हो सके तो फार्मूला का यूज करें। आप पेपर का थियरी भी लिखिए अच्छे से और हो सके तो फार्मूला का यूज करें। फार्मूला का यूज करने से काफ़ी इंप्रेशन बनता है। मैंने बहुत फार्मूला यूज किया है। मैं जो है कि हर क्वेश्चन के चार चार फार्मूला लिख देता लिख देता था, इसके अंतर्गत जो भी फार्मूला आता था और फार्मूला के रिगार्डिंग एक्सप्लेन करता था और बिल्कुल डायग्राम साफ बनाता था। कुछ लोग के कमेंट मेरे पास ये भी आए थे कि हम जो भी डायग्राम बनाएं वो पेंसिल से बनाएं या पेन से बनाएं। देखिए, वो आप लोग पे डिपेंड करता है। अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंट है कि मैं जो भी डायग्राम बनाऊंगा वो मैं एक बार में बना दूंगा, मेरे से गलत नहीं होगा, आपको मिटाना नहीं, आप नहीं चाहते हैं, तो प्लीज आप पेन से ही बनाएं, क्योंकि पेन जो डायग्राम बनता है ना वो काफी डार्क दिखता है और वो एग्जामिनर को बिल्कुल क्लियर एंड साफ दिखता है। पेंसिल से वो लोग बनाते हैं जिनको थोड़ा सा लगता है कि नहीं यार मेरे से एक बार बनाने में गलती हो सकती है, मुझे हो सकता है मिटाना पड़े, तो वो जो है कि इसको मिटाने का के डर की वजह से वो पेंसिल से बनाते हैं। तो आप लोग के हाथ में है, अगर आपका डायग्राम अच्छे से तैयार है उस क्वेश्चन का तो आप अपने पेन से बनाएं। मैं तो पूरा डायग्राम पेन से ही बनाया था। ठीक है, आगे देखिए, न्यूमेरिकल्स को ध्यानपूर्वक सॉल्व करें और दिए हुए डाटा को जरूर लिखें। आपने जो भी न्यूमेरिकल्स करना है उसमें जो भी न्यूमेरिकल्स आए हैं, वैसे न्यूमेरिकल्स की संभावना बहुत कम है, एक आध क्वेश्चन आ सकता है, मेरे में तो न्यूमेरिकल्स नहीं आया था। ठीक है, तो आप न्यूमेरिकल्स को जो भी है वो उसको ध्यानपूर्वक सॉल्व करें, कोई भी डाटा गलत ना कर दें और उसमें जो भी डाटा गिवन है, ठीक है, तो सबसे पहले उस आप डाटा को लिखें कि हाँ ये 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 गिवन है। उसके बाद आप, आप, आप फार्मूला का अप्लाई करें और बिल्कुल तसल्ली से उसको सॉल्व करें, जिससे कि कोई भी गुणा भाग करने में गलत ना हो।
क्योंकि इसमें आपका आंसर गलत आ गया तो हो सकता है आपके दस के दस नंबर कट जाए, हर क्वेश्चन दस नंबर का होता है। ठीक है, इतनी बातें आपको ध्यान रखनी है। तो अब शुरुआत करते हैं नंबर वन क्वेश्चन से, जो कि मैं इस वीडियो में आपको पाँच क्वेश्चन बताऊँगा और उस पाँच क्वेश्चन का आप लोगों को प्रैक्टिस करना है, राइट। आप अपने नोट्स से या फिर किसी बुक से, यूथ कंपटीशन की बुक अच्छी पड़ती है आप उसको ले लें, या फिर एक यूपी पीसीएल का एक, या कोई भी एग्जाम का एक एनालाइजर आता है, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश में दोनों में आता है एक एनालाइजर, आप उसको भी देखें पॉलिटेक्निक जेई के लिए। अब देखिए यहाँ पे इस पर नंबर वन क्वेश्चन है एक्सप्लेन फॉलोइंग टर्म्स, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि आप नीचे दिए जो भी प्रश्न हैं उनके बारे में आप अच्छे से व्याख्या कीजिए, इनके बारे में बताइए विस्तार से। तो दोस्तों देखिए क्या है कि ये एक क्वेश्चन तो आपका दस नंबर का हो गया। देखिए ऐसा प्रश्न आएगा, ठीक है, ऐसे ही आएगा, उसमें A B C D E करके रहेगा, सबको लिखना होगा उसके बारे में। अगर ये अकेला एक क्वेश्चन दस नंबर का है तो इसका मतलब ये है ना कि आपको इन पाँचों को ना बहुत लेंथी नहीं लिखना है, छोटा छोटा लिखना है और लेकिन इन पाँचों के बारे में बताना है, ठीक है, क्योंकि एक ही क्वेश्चन आपको छोटा छोटा ही लिखना है। तो नंबर ए है find of sinusoidal supply. Sinusoidal supply जो होता है, ठीक है, उसका आपको आरएमएस वैल्यू फाइंड करना है, जो कि आप डेरिवेशन किए होंगे कि साइनोसाइडल सप्लाई जो होती है ऐसे करके ऐसे और ये ऐसे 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 चलता है ना, ठीक है, तो आप उसका साइनोसाइडल अपना फार्मूला का डेरिवेशन किए हैं, आपको वही डेरिवेशन कर देना है। बी देखिए क्या है, बी नंबर पे, बी नंबर पे है write colour coding of carbon resistor for four band resistor. Four band resistor के लिए आपको कलर कोडिंग लिखना है कार्बन रजिस्टर का। तो आप लोग ये भी बहुत अच्छे से पढ़े हैं, आप लोग इसका भी सॉल्व करिए। सी क्वेश्चन है, देखिए ये फोर बैंड है, हो सकता है थ्री बैंड का आ जाए, फाइव बैंड का आ जाए, टू बैंड का आ जाए। तो ये आप एक ये एक मतलब क्या है कि एक ये मॉडल है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। सी क्या है, frequency and time period. Frequency and time period, frequency के बारे में बताइए और टाइम पीरियड के बारे में बताइए। और आपको पता है कि इसके में एक फार्मूला भी होता है, रिलेशन होता है इसका टाइम पीरियड और फ्रीक्वेंसी का। तो बस आप ये बता दीजिए कि फ्रीक्वेंसी क्या होता है और टाइम पीरियड क्या होता है। उसके बाद डी है derive relation between line voltage and line current for star connection. जो आप एक दो कनेक्शन पढ़े हैं स्टार और डेल्टा, तो स्टार कनेक्शन के लिए लाइन वोल्टेज और लाइन वोल्टेज और फेज वोल्टेज में क्या जो है कि रिलेशन आता है वो आपको बताना है, ठीक है। लाइन वोल्टेज और लाइन करंट का आपको डेरिवेशन निकालना है इसका। ई ई पॉइंट है R L C series circuit. R L C series circuit का जो होता है सर्किट, रेजिस्टेंस होता है, इंडक्टर होता है और कैपेसिटर जुड़ा होता है, तो आप उन सर्किट का भी डेरिवेशन कर दीजिए।
ठीक है दोस्तों, उसी इसी में देखिए आपको थोड़ा सा बढ़ाना है, थोड़ा सा रेजोनेंस को भी दर्शा दीजिए कि रेजोनेंस कंडीशन कब आएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे नंबर दो क्वेश्चन, एक्सप्लेन फॉलोइंग टर्म्स। आपको थेवेनिन थ्योरम के बारे में बताना है, थेवेनिन थ्योरम के बारे में में, में शॉर्टकट में बता दीजिए, नॉर्टन थ्योरम के बारे में बता दीजिए, किरचॉफ करंट लॉ बता दीजिए, केसीएल सीपो सुपर पोजिशन थ्योरम को बता दीजिए। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन है, ये बहुत हार्ड क्वेश्चन नहीं है, आप इसको तैयार करेंगे तो बहुत अच्छे से आ जाएगा। लेकिन देखिए आपको प्रैक्टिस खूब करनी होगी, आपको अपनी स्पीड बढ़ानी होगी। तीसरा क्वेश्चन है, explain maximum power transfer theorem with an suitable example. Maximum power transfer theorem भी आप पढ़े हैं कि कौन सी केस में पावर जो है मैक्सिमम ट्रांसफर होगा। एक सूटेबल एग्जाम्पल के माध्यम से आप इसको समझाइए। आप पहले डेरिवेशन कर लीजिए और उसके बाद फिर एक उसी के आधार पर कोई एक सर्किट अपने आप से बना लीजिए, दो ओम तीन ओम जो भी लिखना है लिख के उसका आप मैक्सिमम पावर ट्रांसफर का फार्मूला लगा करके अप्लाई कर दीजिए। ठीक है, तो आप एक ऐसे कर सकते हैं। देखिए ये आपका सिर्फ एक ही सिंगल क्वेश्चन है, इसलिए आपको इसको कम से कम दो पेज में करना होगा। तो दो पेज से ज्यादा ही लग जाएगा अगर आप डेरिवेशन करेंगे और एक एग्जाम्पल देंगे ना, तो दो पेज से ज्यादा ही लग जाएगा, आराम से आप कर लेंगे इसको। चौथा क्वेश्चन देखिए, explain two watt meter method for three phase power measurement with neat and clean phasor diagram. आपको three phase phase power measurement के लिए आपको टू वाट मीटर के मेथड से कैसे पावर मेजर करते हैं थ्री फेज का, आपको उसका नीट एंड क्लीन डायग्राम बनाना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग हर एग्जाम में आता है। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन क्या है, एक्सप्लेन फॉलोइंग टर्म्स। ठीक है, आपको इन नीचे दिए गए फॉलोइंग क्वेश्चन का व्याख्या करना है। Thevenin theorem, Norton theorem, KCL और ये सुपर पोजिशन थ्योरम। ठीक है, तो दोस्तों कुछ नहीं है, बस यही है। लग दोस्तों ये देखिए ये क्वेश्चन लग रहा रिपीट हो गया, explain following terms Thevenin theorem, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, आप इसको हटा सकते हैं। मैं इस पांच वाले क्वेश्चन को हटा देता हूं क्योंकि ये रिपीट हो गया मेरे से। ठीक है, इसको हटा देते हैं। अब देखिए यहाँ पे पांच के बदले में, छह के बदले में मैं यहाँ पांच कर देता हूँ, बहुत समय है। पांचवा क्वेश्चन क्या है, draw current versus frequency graph. Current और फ्रीक्वेंसी के बीच एक ग्राफ ड्रा करना है, किसके लिए, सीरीज रेजोनेंस के लिए। सीरीज रेजोनेंस का सर्किट बना करके आप करंट और फ्रीक्वेंसी के लिए ग्राफ ड्रा कर लीजिए। ये हो गया पांचवा क्वेश्चन। मैं आप लोग को एक बात और बताता हूँ, ये पैटर्न बिल्कुल एसएससी जेई का है। जो लोग एसएससी जेई का भी फॉर्म भर रहे हैं, ये उनके भी एकदम बेहद एकदम मतलब क्या बताऊं, पचास क्वेश्चन बहुत रामबाण होगा। ये यहीं से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। अगर आप इसकी प्रैक्टिस करते हैं तो बीएसएफ जेई और साथ साथ काम आएगा उसका भी। तो दोस्तों रहे इस वीडियो में ये पांच क्वेश्चन, इस पांच क्वेश्चन पे आप प्रैक्टिस करिए। अगर आपको कहीं ये नहीं मिलता है तो आप यूट्यूब पे भी देख सकते हैं, नहीं तो फिर आप किसी बुक तो आपको मिल ही जाएगा। आप बेशक आप BSF JE की तैयारी कर रहे हैं तो आपके पास बुक तो होगा ही। तो आपसे मेरा सिलेक्शन हुआ, मैंने कोई बहुत ज़्यादा बुक्स नहीं पढ़े थे, ये जेबी गुप्ता हो गया, राजपूत हो गया, ये सब मैंने बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ा था, मैंने सटीक पढ़ा था, ठीक है। लेकिन आपका जो 2-3 साल के जो प्रिपरेशन का जो ड्यूरेशन होता है उसमें आपको जो एक्सपीरियंस मिलता है ना, फाइनली काम वही आता है। तो मेरा जो एक्सपीरियंस है, जो अनुभव है, जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, आप इनको जरूर फॉलो करिए, ठीक है। और मैं आप सभी लोगों के कमेंट को पढ़ता हूँ और मैं रिप्लाई भी करता हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा रिप्लाई करता हूँ। तो प्लीज़ आपके जो भी डाउट है ना, आप मुझे वो कमेंट में भी किया करिए, मैं जरूर उसको पढ़ूंगा और उसको मैं रिप्लाई करूँगा, ताकि आप लोग के जितने भी, अ, क्वेरी है वो सॉल्व हो सके, ठीक है दोस्तों। तो इन पांच क्वेश्चन पे आप अपनी मजबूत पकड़ बनाइए, तब तक मैं दूसरा वीडियो लाता हूं और आगे के भी क्वेश्चन को समझाता हूं, बताता हूं, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।